हेलो स्टूडेंट्स, फिर से एक बार मेरे चैनल में स्वागत है आपका। आज मैंने आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक सिलेक्ट किया है जो हम आज डिस्कस करने वाले हैं, that is the periodic table. So regarding periodic tables we are going to discuss very important things. So आज का टॉपिक है हमारा periodic table से रिलेटेड है, जो काफ़ी बच्चों ने मैसेज किए थे कि सर periodic tables के बारे में कुछ नया ट्रिक्स हमें बताइए। So accordingly I was prepared the particularly one important tricks for the periodic table. In today's lecture student, uh, we are going to discuss only S and P block elements, only S and P block elements trick in today's lecture, and I am going to prepare another one slide and video uh, in the next lecture for the another elements. So keep in your mind we are going to discuss only S and P block elements का ही आज देखने वाले हैं, क्योंकि वो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाता है इसलिए, ठीक है। तो चलो बच्चों आज देखते हैं पहला जो टॉपिक है हमारा यस ब्लॉक देखते हैं आज। यस ब्लॉक, यस ब्लॉक में आते हैं first and second group elements. First and second group element जो आते हैं वो एक एस ब्लॉक में आते हैं। तो फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट से चालू करते हैं बच्चों। अभी फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट्स में आपका हो जाएगा, फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट्स को हम अल्कली मेटल भी कहते हैं, अल्कली मेटल्स, ठीक है, सबको मालूम है अल्कली मेटल्स। उसमें कौन से एलिमेंट्स आते हैं देखिए, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. तो ये हो गए आपके एलिमेंट्स। तो अभी इस पे याद रखने का कौन सा ट्रिक है, तो ट्रिक्स देखिए, ट्रिक्स बनाया है मैंने, हे ली ना की रबड़ी कैसे फ्राई करें। देखिए ये फिर से, हे के लिए हे, एच के लिए हे, ली ना की रबड़ी कैसे फ्राई करें, हो गया। तो ये हो गया फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट जो अल्कली मेटल कहलाता है। तो चलिए और दूसरा देखते हैं ग्रुप, जो दूसरे ग्रुप में कौन से, सेकंड ग्रुप आप बोलते हैं उसको, सेकंड ग्रुप में अल्कलाइन, अल्कलाइन अर्थ मेटल कहा गया है सेकंड ग्रुप को, ठीक है। तो अल्कलाइन अर्थ मेटल में एलिमेंट्स आते हैं बच्चों, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, उसके बाद में बैरियम और फिर आता है रेडियम, ठीक है। तो ये हो गए आपके एलिमेंट्स के नाम। तो अभी ये कैसे याद रखना है, तो ये याद रखने का ट्रिक्स अपने पास है। देखिए बेटा मांगे कार सेंट्रो बाप राजी। ठीक से देखिए, बेटा मांगे एमजी के लिए कार सेंट्रो, पुराना कार है सेंट्रो, बाप राजी। तो ये हो गया आपका सेकंड ग्रुप के एलिमेंट्स का ट्रिक्स, ठीक है। तो अल्कलाइन ग्रुप ऐसे आप याद रख सकते हैं। और जाते हैं बच्चों, ये हो गया एस ब्लॉक से रिलेटेड। अब जानने वाले हम पी ब्लॉक में। जो पी ब्लॉक चालू हो जाता है वो ग्रुप नंबर थर्टीन से चालू होता है, सबको मालूम है। तो ग्रुप नंबर थर्टीन जो है वो एक्चुअली बोरॉन फैमिली कहा जाता है ग्रुप नंबर थर्टीन को। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए, बोरॉन फैमिली उसको कहा जाता है। तो बोरॉन फैमिली में कौन से एलिमेंट्स आते हैं देखिए बच्चे, बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, टेलिनियम। ये हो गए आपके बोरॉन फैमिली के एलिमेंट्स जो आपको ज़्यादातर पूछते हैं, ठीक है। तो बच्चों अभी इसको याद कैसे करेंगे, देखिए बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। तो बाजार में जाने के बाद में आपको ये चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो उससे रिलेटेड हमने मार्केट से रिलेटेड लिया है ये बैंगन। ये देखिए फिर से एक बार, बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। तो ये हो जाएगा आपका ग्रुप नंबर थर्टीन का ट्रिक्स, वेरी इंपॉर्टेंट है। ग्रुप नंबर फोर्टीन में जाते हैं बच्चों। ग्रुप नंबर फोर्टीन जो है कार्बन फैमिली से रिलेटेड है, तो उसमें एलिमेंट्स देखते हैं पहले, कार्बन, सिलिकॉन, उसके बाद में आएगा आपका जर्मेनियम, उसके बाद में टीन और पीबी यानी लीड। ऐसे आपके एलिमेंट्स है। तो ये याद कैसे करना है आपको वो बता रहा हूँ मैं। कहे शिव जी सुने पार्वती। ठीक से देखिए, कहे शिव जी सुने पार्वती हो जाएगा, ठीक है। तो ग्रुप नंबर फोर्टीन का ऐसे याद रखना है। ग्रुप नंबर फिफ्टीन जो नाइट्रोजन फैमिली कहलाता है, तो हम नाइट्रोजन फैमिली के एलिमेंट्स पहले देखते हैं। Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, ये जो हो जाएगा आपके ग्रुप नंबर फिफ्टीन के एलिमेंट्स, ठीक है। तो ये याद कैसे रखना है देखो, नाना पाटेकर असली सबका भाई, बी आई के लिए भाई। ठीक से देखिए, नाना पाटेकर असली सबका भाई। ठीक है, तो ग्रुप नंबर फिफ्टीन ऐसे याद रखना है। जाते हैं ग्रुप नंबर सिक्सटीन में बच्चों। सिक्सटीन जो फैमिली कहलाती है पर्टिकुलरली ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से रिलेटेड जो फैमिली उसको सिक्सटीन ग्रुप में कहा गया है। ठीक है, तो अभी हम देखने वाले उसमें एलिमेंट्स कौन से हैं। एलिमेंट्स उसमें ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलेनियम, पोलोनियम। ठीक है, ये एलिमेंट्स हो गए। अब ये याद कैसे रखोगे, देखो ओ सावली सी तेरी पूनम, ये ये याद रखना है वर्ड क्या है। देखिए ओ, ओ के लिए सावली सी तेरी पूनम, ठीक है, हो जाएगा। नेक्स्ट ग्रुप नंबर सेवनटीन में जाते हैं, जो ग्रुप हैलोजन फैमिली से कहलाता है, इसका नाम है हैलोजन फैमिली। तो हम ग्रुप नंबर सेवनटीन के एलिमेंट्स देखते हैं पहले। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटिन। ठीक है, ये हो गए आपके एलिमेंट्स। ये याद कैसे रखने हैं उसके लिए ट्रिक्स देखिए। फिर कल बाहर आएगा ऑटो वाला, देखिए फिर से, फिर एफ के लिए फिर कल बाहर बी आर हो जाएगा, आएगा आए हो जाएगा, ऑटो वाला के लिए एटी हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका ग्रुप नंबर सेवनटीन। और देखते हैं लास्ट ग्रुप जो एट, एटीन ग्रुप कहलाता है, उसका नाम है इनर्ट। उसको तीन नाम है एक्चुअली, इनर्ट, नोबेल और जीरो ग्रुप एलिमेंट्स। ठीक है, तो इसमें एलिमेंट्स कौन से आते हैं आपके, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. ठीक है, ये कैसे याद रखना है बच्चों, देखिए हेडन नेहरा अगर कर ज़ीरो रन आउट। फिर से देखिए, हेडन, आपको मालूम है क्रिकेटर्स, हेडन, नेहरा, अगर कर, सब क्रिकेटर्स है, क्रिकेट खेल रहे हैं और ज़ीरो रन पे आउट, ठीक है, वो आगे का। तो ऐसे आपको याद रखना है ट्रिक से। तो आपके एस और पी ब्लॉक जो मैंने बताया था, तो ये अपनी ये वीडियो में कंप्लीट हो गए हैं। तो मुझे लग रहा है आपने बहुत ही एंजॉय किया होगा। ऐसे अगर कोई बच्चों को दिक्कतें आ रही है तो ये ट्रिक से बहुत ही आसान काम हो जाएगा। तो मेरा पर्पज़ ही यही है कि आपको बहुत ईजी वे से मैं, अ, केमिस्ट्री पढ़ा सकूँ और आप, आप तक मेरे मैसेज पहुँचते रहे। इसलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए और दूसरों तक शेयर भी कीजिए, क्योंकि उनको भी मेरे आने वाले नए नए वीडियो पता चले। तो बच्चों यहीं पे हम ये आज का टॉपिक ख़त्म करते हैं। Thank you all of you, have a nice day.